आज मैं आपके साथ एक ऐसी चटनी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो थोड़ी खट्टी होगी, थोड़ी मीठी होगी और थोड़ी सी स्पाइसी होगी। हम इसे बनाने वाले हैं आंवले और हरी मिर्च से, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। साथ ही आप इसे स्टोर करके 15 से 20 दिन तक फ्रिज में रख भी सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 200 ग्राम आंवला लिया है। आंवले को मैंने अच्छे से धो लिया है। एक बर्तन में पानी को गर्म कर लिया है। अब इस गर्म पानी में हम ये आंवला डाल देंगे, क्योंकि आंवले को हमें यहाँ पर अच्छे से पकाना होगा। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसे कवर करके कुछ देर पकने देंगे। तो कुछ देर बाद हम चेक कर लेते हैं कि आंवला हमारा यहाँ पर पका है या नहीं। तो आप देख सकते हैं आंवला यहाँ पर पक चुका है, क्योंकि आंवले में यहाँ पर अच्छे से क्रैक्स आ चुके हैं। तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और पानी में से आंवले को बाहर निकाल लेंगे। अभी इन आंवले की मैंने सारी गुठलियाँ अलग कर ली है और इनकी कलियाँ निकाल ली हैं। तो एक मैशर ले लेते हैं और इसे मैश कर लेते हैं। तो आप चाहें तो किसी चम्मच से इसे मैश कर सकते हैं या फिर अपने हाथों का यूज़ करके भी इसे मैश कर सकते हैं। देखिए मैशर से मैंने इसे अच्छे से मैश कर लिया है। और अगर आप चाहें तो इसे मिक्सी जार में भी डाल के थोड़ा सा घुमा सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा बारीक पेस्ट इसका नहीं बनाना है। हल्का सा आप इसे घुमा के निकाल लीजिए। तो गैस चालू करके गैस पे कढ़ाई रखी है। इसके अंदर हम डाल देते हैं एक चम्मच तेल और इसी तेल में हम डालेंगे एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का। आधी चम्मच मैं यहाँ पर जीरा डाल रही हूँ। इसी के साथ डालेंगे आधी चम्मच सौंफ, आधी चम्मच साबुत धनिया। धनिया को थोड़ा सा हाथों से क्रश करते हुए ऐड कीजिए। और अब हम इसमें एक तेज़पत्ता भी डाल देंगे। इन सभी चीज़ों को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। और अब मैं यहाँ पर एक से दो पिंच हींग डाल रही हूँ, इससे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा चटनी का। और अब हम डालेंगे यहाँ पर हरी मिर्च। मैंने थोड़ी सी मोटी वाली हरी मिर्च ली है, ये छः से सात हरी मिर्च हैं जिनके मैंने इस तरह से पीस कर लिए हैं। तो हरी मिर्च हमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस हल्की सी सॉफ्ट करना है, यानी ये क्रंची भी रहे और थोड़ी सी सॉफ्ट भी हो जाए। तो आप देख सकते हैं हरी मिर्चें यहाँ पर हरी ही है और थोड़ी सी मैंने इन्हें सॉफ्ट कर लिया है। तो अब हम यहाँ पर दूसरे मसाले ऐड कर देते हैं। आधी चम्मच मैं यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। इसी के साथ हम यहाँ पर हल्दी पाउडर भी डालेंगे। तो आधी ही चम्मच मैंने हल्दी पाउडर लिया है, ये भी इसमें ऐड कर देते हैं और इसे भी चला लेते हैं ताकि ये सभी चीज़ें अच्छे से फ्राई हो जाएं। और अब हम इसमें डाल देंगे ये मैश किया हुआ आंवला। ये चटनी बनाना बहुत ही आसान है, बहुत जल्दी से बन जाती है और खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से चलाते हुए आप अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए। तो सभी चीज़ें यहाँ पर अच्छे से मिक्स हो चुकी है। तो अब मैंने यहाँ पर 200 ग्राम गुड़ लिया है। गुड़ को चाकू से आप छोटे छोटे पीस कर लीजिए ताकि ये पिघलने में आसानी हो। तो गुड़ को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर देते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर चीनी भी डाल सकते हैं, लेकिन गुड़ का स्वाद इसमें बहुत ही अच्छा आता है। इसी के साथ एक चम्मच हम यहाँ पर नमक भी डाल देंगे।
और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं और गुड़ को अच्छा मेल्ट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं गुड़ भी यहाँ पर मेल्ट हो चुका है। और अब मैं इसमें डाल देती हूँ आधी चम्मच गरम मसाला। वैसे तो हमने यहाँ पर खड़े मसाले डाले हैं, लेकिन गरम मसाला डालने से भी इसका अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये चटनी बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। बहुत ज़्यादा समय भी नहीं लगा है और बहुत ही स्वादिष्ट चटनी बनी है। तो हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस गुड़ हमारा मेल्ट हो जाए तब तक हम इसे पकाएंगे। तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। अब ये ठंडी हो जाए तो आप किसी बर्तन में इसे स्टोर करके फ्रिज में पंद्रह से बीस दिन तक रख भी सकते हैं, ख़राब नहीं होगी। और अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर से कीजिए। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।